जस्वं सिंँंग गिल उनकी कहानी को अक्षय कुमार ने पीनुसऀं की जोडी ने जिस तरीके से ainda शांदार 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 अक्षय कुमार ने अभी कहा इसी कहानिया देना है चाहते है ऐसे कहानिया ने बार स्थ कृण डिया घ्या कि आप सभी जानते हैं कि फ्रेडे दू फिल्म में रिलीज हो लिए लेकिन आज हम बात कने वाले अक्षा कुमार स्टारर मिशन रानी गंच दब ग्रेट भारत रेस्क्यू के बारे में और एक एक्सपर्ट जो हैं उन से रिव्यू जानेंगी कि एंटेटेन्मेंट एडिटर उसको जैनरलिस्ट ने फिल्म देगी लेकिन जो एक्सपर्ट एडिटर से न्यूस चैनल्स के उन से जानेंगी कि फिल्म का रिस्पॉंस कैसा रहा तो चलिए शुरू करते हैं सर कैसा लगा रिस्पॉंस किस फिल्म के बारे में पूच रहा हैं मिर्षण रानी गंज जिस के बारे में हम उ Bean शाइट जानते ने कि दूव हैं अब बारोग जानते हैं मतलब काफी लोग जानते हैं ज räुनकी कहानी को इतना बढ़ा चटा के इतना तरीके से और इतनी खुब सूपनिकी से कभी कहा never मुझे अफसोस है कि मेशन रानी गंच को पूजा फिर्म को जिस तरीके से प्रमोट करना चाहिए था इस फिर्म को उन्होंने प्रमोट नहीं किया लेकिन वो काम हम कर देते हैं क्योंकि इस फिर्म को प्रमोशन की नहीं मतलब जस्वन सिंग गिल उनकी कहानी को अक्षय कुमार ने इनु दिसाइन की जोडी ने जिस तरीके से जिस खूबी के साथ पेश किया शांदार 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 हां सबसे पहले मैं कमजोरी की बात कर लेता है फिल्म का VFX जो है क कुछ एक सीन्स ऐसे लगते हैं कि बहुत लोग बजट प्रोमा पर शूट लागया है यह एक एकलोती खामी है इस फिल्म की अधर्वाइस यह फिल्म जब से शुरू होती है और जब तक फिल्म होती है इतना शांदार इतनी थ्रिलिंग इतना पेस सिर्फ एक गाना है फिल् एक जो डूसरा गाना रिलीज हुआ है जो रोमाइंटिक ट्रैक है वो फिल्म के क्लाइमेक्स में रखा गया है फूरे फिल्म राणी गंज कोल माइंस के उस हाथ से पर है जब वहां पानी फूर जाता है और माइन उसमें कोल बचाने के लिए जस तरीके सब एनोंने रेस्क इंजिनरिंग जैसे दिखाई है, आपको मैं बता हूँ, इतनी टेकनिकल फिल्म को इतनी सिंपल तरीके से दिखाने के लिए, टीनु सर्दसाई, जो है, उनको और राइटर को एकदम बिल्कुल सेल्यूट करना चाहिए, कामाल के फिल्म है, फिल्म वर्ड आफ मौथ पर चले है, तो मैं उनके बारे में जानता हूँ, लेकित, आम लोग जसन सिंगिल के कहानी को उस तरीके से नहीं जानके, और मैं आपको फैक्ट बताओं कि इस फिल्म को जिस तरीके से प्रमोट किया जाना चाहिए था, इस फिल्म को, जिस तरीके से प्रमोट किया जाना चाहिए थ जहां थे बहुत कम को पता है इससे प्रेछे सी हैं अब तीसरी फिल्म थो यह थोड़ा समझ गए इसके फिल्म के प्रमोशन से फिल्म परग नी पड़ता के पर ox try बचेक्व ps देखिए, Akshay Kumar ने अभी कहा, एक IIT में उनका एक सेशन था, उस सेशन में Akshay Kumar ने कहा, कि वो अपनी ओडियंस को वो देना चाहते हैं, ऐसी कहानिया देना चाहते हैं, ऐसे हीरो की कहानिया देना चाहते हैं, जो जन्हों ने वाकई इस कंट्री के लिए कुछ किया, उन्हों उन्हों ने पैडवेंड बनाई, ओमाई गॉड शांदा, शांदार फिल्म, और ये Akshay Kumar का वो आउतार है, जिसके लिए हम Akshay Kumar को जानते हैं, जिसके लिए हम Akshay Kumar को दिखना चाहते हैं, Akshay Kumar इस फिल्म में जस्वन सिंग, जिल के करेक्टर में एक दम परफेक्ट लगे, परनिती चोपड़ा का करेक्टर छोता है, लेकिन दमदार है, शांदार, रवी केशन मतलब पूछिये नहीं, इस फिल्म का हर एक करेक्टर, हर एक करेक्टर बहुत ही कमाल, बहुत ही कुजी से इलका लिया है, अब बहुत तरीके से चुना, माइनर्स को जिस तरीके से इस फिल्म को देखने के बाद आपको पता चलेगा कि हिंदोस्तान में ही ही रोस की कमी है, आज के लिए पसे इतना ही, आपको पसंद आओगा और इनका रिव्यू जानने के बाद आपको थोड़ा सा आड़े लगया होगा कि फिल्म का रिस्पॉंस कैसा होने वाला है, और हाल पे देखनी है या फिर फिल्म के लिए आपको डिटी का वेट करना है, तो दोस्ता आज के लिए बसेतना ही, I hope you would आपको पसंद आया हो, so if you love this video, please like कीज़े, share कीज़े और subscribe कीज़े, news buff, ताक इसी तरह की सारी update आप तक ऐसी ही पहुंसती रहे, thank you so much.